दोस्तों, Lifeline education Point के चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस स्पेशल वीडियो में हम आपको खेल खिलाड़ी, किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, उसको कैसे याद करेंगे हम, उन चीज़ों को बताएंगे। तो इसके अलावे कई देशों के प्रमुख राष्ट्रीय खेल को हम कैसे याद करें, क्या कैसे याद रखेंगे और किस तरह से प्रतियोगी परीक्षा में इनसे सवाल पूछे जाते हैं, उनसे आपको अवगत कराएंगे। तो हमारे चैनल के साथ बने रहे। आइए हम शुरू करते हैं खेल की दुनिया से। खेल समान अर्थ में उन गतिविधियों को कहा जाता है जहां प्रतियोगी की शारीरिक क्षमता को खेल के परिणाम द्वारा निर्धारित किया जाता है। क्या किया जाता है? निर्धारित किया जाता है। हमारे शारीरिक विकास और मानसिक विकास के लिए क्या आवश्यक है? खेल काफ़ी आवश्यक है। किस चीज़ के लिए? तो शारीरिक विकास और मानसिक विकास के लिए। आगे हम चल रहे हैं तो संपूर्ण विश्व में, संपूर्ण विश्व में क्या है, कई सारे खेल हैं और कई सारे खेल में सभी खेलों में अलग-अलग खिलाड़ियों की संख्या होती है। उस किन खेलों में कितने खिलाड़ी होते हैं आज के वीडियो में उसको हम बताएंगे। दूसरी बात है कि कुछ खेल खुले मैदान में खेले जाते हैं और कुछ खेल कहाँ खेले जाते हैं? खुले मैदान के जगह कुछ घरों में खेले जाते हैं और कहाँ खेले जाते हैं? कुछ खुले मैदान में खेले जाते हैं। ठीक है, आगे हम बात करते हैं घर में जो खेल खेले जाएंगे उस खेल को हम इंडोर गेम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इंडोर गेम बोलेंगे। और दूसरे बात, दूसरी बात है खुले मैदान में जो खेल खेले जाएंगे उसको हम बोलेंगे क्या? Outdoor games. जैसे इंडोर गेम्स क्या हुआ, जैसे हम लोग घर में क्या खेलते हैं? कैरम बोर्ड खेलते हैं। क्या खेलते हैं? लूडो खेलते हैं। क्या खेलते हैं? शतरंज खेलते हैं। इस खेलों को हम क्या बोलेंगे? इंडोर गेम्स बोलेंगे। आगे बात है खुले मैदान में, जैसे हम लोग क्या खेलते हैं? क्रिकेट खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, हॉकी खेलते हैं। जो खेल खुले मैदान में खेले जाते हैं इस गेम्स को क्या कहा जाता है? Outdoor games. और जिन खेलों को घर में खेला जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? Indoor games. आगे हम बात करेंगे प्रमुख देशों के नाम, प्रमुख देशों के किन देश के कौन से राष्ट्रीय खे-, प्रमुख खेल हैं और किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, उनको हम बताते हैं कि कैसे हम याद रखेंगे। प्रमुख खेलों के नाम है, अब हम इसे कैसे याद रखेंगे उन्हें हम याद कराते हैं।
क्रम वाइज तोड़ तोड़ कर, टुकड़ा खंड खंड करके क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, ये तीन खेल हमारे जो हैं इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितनी हो जाएगी? ग्यारह। चाहे क्रिकेट हो एक पक्ष में ग्यारह, फुटबॉल हो ग्यारह, हॉकी हो कितना? ग्यारह। आगे हम बात करेंगे पोलो और वाटर पोलो। पोलो दो टाइप का हो गया, एक पोलो एक वाटर पोलो। तो पोलो में खिलाड़ियों की संख्या चार और वाटर पोलो में खिलाड़ियों की संख्या सात। ठीक है, अभी तक क्या क्या एक बार फिर से हम पुनरावृत्ति करते हैं। क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी में कितने हो गए खिलाड़ियों की संख्या? ग्यारह। पोलो में चार, वाटर पोलो में सात। आगे हम बात करेंगे इस दोनों के एक क्रम में लेंगे, कैसे? कबड्डी और खो खो। कबड्डी में सात तो खो खो में सात दो नौ। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब हम देख रहे हैं इसमें बहुत सारा खेल है जिसमें बॉल जुटा हुआ, basketball, volleyball, net ball, baseball. इसमें क्या होता है, कभी-कभी परेशानी होता है कि हमसे गलत हो जाता है। तो कैसे इसको हम याद करते हैं, बॉल जिसके अंत में है कैसे हम क्रम से इसको हम सजाते हैं उसको हम बता रहे हैं। क्या है बास्केट? बास्केट मतलब क्या होता है? डलिया। डलिया से हम शुरू किए, क्या गेंद है, एक डलिया रहा, उसमें बॉल फेंके और उसमें अटैच हो गया, तो यहाँ से शुरू कर रहे कितना, पाँच से, इसमें पाँच हो गया। गांव घर में हर जगह प्राय ग्रामीण क्षेत्रों में भी खेले जाते हैं क्या, वॉलीबॉल। पाँच के बाद छः, net, net ball, net ball, net मतलब परफेक्ट, परफेक्ट कितना हो गया सात, पाँच छः सात। अब बारी किसकी थी, आठ की। आठ में जो है कोई बॉल के नाम से नहीं है, इसमें है जिम्नास्टिक। क्या याद रखेंगे, जिम्नास्टिक। जिम्नास्टिक में खिलाड़ियों की संख्या कितनी, आठ। आगे है बेसबॉल। बेसबॉल में आठ के बाद कितना हो गया, नौ। तो हम किस कैसे क्रम से याद करेंगे, बास्केट डलिया से शुरू हुआ था पाँच, उसके बाद क्या आ रहा था गांव घर में जो खेला जाता था छः, उसके बाद छः के बाद सात का बारी था नेट मतलब परफेक्ट सात, उसके बाद एक क्रॉस हो रहा था, क्या नाम था, जिम्नास्टिक, और उसके बाद था क्या, बेसबॉल। बेसबॉल किस देश का प्रमुख खेल है, ऑस्ट्रेलिया का। ऑस्ट्रेलिया सबसे जो है अपने आप को महारथी घोषित करता है। तो क्या हो गया सबसे हाईएस्ट कितना, नौ। आगे हम बात करेंगे रग्बी फुटबॉल। रग्बी फुटबॉल में सबसे अधिक खिलाड़ियों की संख्या होती है कितनी, पंद्रह। आगे है टेनिस, टेबल टेनिस, बैडमिंटन। इन खेलों में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, एक या दो। एक बार फिर से हम रिपीट करते हैं, रिवाइज करते हैं, क्या क्या हम देखें, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, इन खेलों में कितने खिलाड़ियों की संख्या होगी, ग्यारह। उसके बाद पोलो दो टाइप के थे, पोलो, वाटर पोलो और सिर्फ पोलो। पोलो में खिलाड़ियों की संख्या चार और वाटर पोलो में खिलाड़ियों की संख्या सात। याद हो गया। आगे है कबड्डी और खो खो। कबड्डी में सात, खो खो में नौ। आगे हम चल रहे हैं बॉल की ओर। क्या था, बास्केटबॉल डलिया से शुरू हुआ था, डलिया में कितना था, बास्केटबॉल में पाँच, उसके आगे छः था, ग्रामीण क्षेत्र में भी खेले जाते हैं। वॉलीबॉल छः, उसके बाद नेटबॉल सात, जिम्नास्टिक आठ, बेसबॉल अमेरिका का प्रमुख खेल है, वो कितना हो गया नौ। और सबसे अधिक किस खेल में खिलाड़ी होते हैं, रग्बी फुटबॉल पंद्रह। और बात हो गई टेनिस, टेबल टेनिस और बैडमिंटन में खिलाड़ियों की संख्या कितनी, एक या दो। ठीक है, आगे हम बात करते हैं फुटबॉल और हॉकी की, फुटबॉल और हॉकी की। इसमें कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मैच की अवधि कितनी होती है, मैच की अवधि क्या होती है, कितनी होती है। तो फुटबॉल में पहले कितना था, 90 मिनट का खेल होता था, 45-45 मिनट का सेशन होता था। और हॉकी में सेशन कितना था, 70 मिनट का। इसमें परीक्षा में पूछे जाते हैं, आपको बताइए कि फुटबॉल मैच की अवधि कितनी होती है, तो कितना मिनट था, 90 मिनट। और हॉकी में कम अक्षर था, कितना मिनट था, 70 मिनट। तो कैसे याद रखेंगे, हॉकी में 70 मिनट था और फुटबॉल में कितना मिनट था, 90 मिनट था। कितना कितना, 45-45 मिनट में हाफ आवर होता है, ठीक है। आगे हम मध्यांतर होता है। आगे अब जो हो रहा है हॉकी का चेंज कर दिया गया है। क्या चेंज कर दिया गया है, अब बोला हॉकी जो है 70 मिनट की अवधि नहीं होगी, अब इसको चेंज करके कितना मिनट का कर दिया गया है, 60 मिनट का कर दिया गया है, ठीक है। 60 मिनट में क्या क्या होगा उसको हम देखते हैं। इसमें जो चेंजिंग हुआ है वह है नए बदलावों के अनुसार पहले तथा तीसरे क्वार्टर के बाद प्रत्येक टीम दो मिनट का ब्रेक ले सकती है, जबकि मौजूदा 10 मिनट का पहला हाफ पहले की तरह क्या होगा, बरकरार रहेगा। तो हम इसके कुछ सवालों से आपको अवगत कराते हैं कैसे प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न था इस टाइप से इससे रिलेटेड पहला क्वेश्चन था भूटान, एक मिनट, क्वेश्चन था इसमें सवाल क्या क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है, उनसे आपको अवगत कराते हैं। क्वेश्चन है खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो हम बताए थे खो खो में कबड्डी में सात और खो खो में कितना, नौ, ठीक है। आगे सवाल, नेक्स्ट सवाल पूछा जा रहा था वाटर पोलो में, तो हम बताए थे पोलो में चार, वाटर पोलो में सात। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल था पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं, हम बताए थे पोलो में चार और वाटर पोलो में सात। आगे है बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, हम तो याद दिलाए थे क्या, जब बॉल वाला शुरू था, बास्केट मतलब डलिया वाला था, तो खिलाड़ियों की संख्या कितनी थी, पाँच। और इस टाइप का अंतिम सवाल है, बताना है किस समूह में, किस समूह के खेलों में प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। ऑप्शन है बास्केटबॉल, कबड्डी, तो बास्केटबॉल में पाँच होता है, कबड्डी में सात, ये सेम नहीं हुआ। आगे था बेसबॉल, वाटर, वाटर पोलो, तो बेसबॉल में हम बताए थे कितना, नौ, और वाटर पोलो में सात। आगे था वाटर पोलो और कबड्डी, तो वाटर पोलो में भी बोले थे सात, क्यों, पोलो चार, वाटर पोलो सात, और कबड्डी में भी खिलाड़ियों की संख्या सात, बोला था किसमें सेम है, तो यही मेरा सी ऑप्शन हो जाएगा क्या, कि जो है वाटर पोलो और कबड्डी में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, सात होती है, ठीक है।
आइए अब आप हम लिए चलते हैं प्रमुख देशों के राष्ट्रीय खेल। इतने सारे देश हैं और किन देशों का राष्ट्रीय खेल क्या है उनको याद रखना है, काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो उसको हम कैसे कैसे क्रम से हम याद कराएंगे, आइए उसको हम दिखाते हैं कि सीरियल वाइज कनेक्टेड कर देंगे और हमें याद रहेगा। कैसे, तो हम जोड़ा बनाते हैं। आइए हम दिखाते हैं भारत और पाकिस्तान। भारत का दोस्त कौन हो गया? पाकिस्तान। इन दोनों का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी है। क्या है? हॉकी। आगे हम बात करेंगे इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। ये लोग तो क्रिकेट में बहुत जीतता है, तो दोनों का राष्ट्रीय खेल क्या है? क्रिकेट। हमें 19 देशों के प्रमुख राष्ट्रीय खेल जो है उनको याद करना होता है। जोड़ा लगा के भारत और पाकिस्तान का क्या हो गया? हॉकी। उसके बाद इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का क्या हो गया? क्रिकेट। आगे हम बात करेंगे फ्रांस, फो से फ्रांस, फो से फुटबॉल। फ्रांस का राष्ट्रीय खेल क्या हो गया? फुटबॉल। तो इसका दोस्त ब्राजील, जहां आपने नाम सुना होगा रोनाल्डो, रिवाल्डो, ये सब सब किस देश के हैं? ब्राजील। तो रूस का भी क्या हो गया राष्ट्रीय खेल? फुटबॉल। तो हम कैसे याद रखेंगे? फ्रांस, फो से फ्रांस, फो से फुटबॉल हो गया, ब्राजील और रूस, ये तीनों का राष्ट्रीय खेल क्या हो गया? फुटबॉल। आगे हम चलेंगे मलेशिया और इंडोनेशिया की ओर। दोनों के लास्ट में क्या था? या, मलेशिया और इंडोनेशिया। तो इन दोनों का राष्ट्रीय खेल क्या है? बैडमिंटन है। क्या है राष्ट्रीय खेल? बैडमिंटन है। आगे बात करेंगे हम श्रीलंका और नेपाल की। ठीक है, श्रीलंका और नेपाल का राष्ट्रीय खेल क्या है वो बताना है। श्रीलंका और किसका? नेपाल का। दोनों का राष्ट्रीय खेल हो गया है वॉलीबॉल। क्या है? वॉलीबॉल। इसके पहले नेपाल का राष्ट्रीय खेल क्या था? नेपाल का जो है राष्ट्रीय खेल था दंडी बियो। क्या था? दंडी बियो। किसका? नेपाल का। ये कौन सा खेल होता है? हम लोग गिल्ली डंडा खेलते हैं। क्या खेलते हैं? गिल्ली डंडा खेलते हैं। उसी ढंग का होता था क्या खेल? दंडी बियो, जो कहाँ खेला जाता था? नेपाल। लेकिन क्या बात था, 23 मई 2017 से पहले जो है नेपाल का राष्ट्रीय खेल यही हुआ करता था। क्या? दंडी बियो। लेकिन क्या कर दिया गया? 23 मई 2017 के बाद जो है इसका राष्ट्रीय खेल क्या हो गया? वॉलीबॉल। ठीक है, आगे हम चल रहे हैं जापान की ओर। जापान, जो से जापान, जापान का राष्ट्रीय खेल क्या? जूडो। ठीक है, आगे हम बात करेंगे अमेरिका। अमेरिका तो हम इसके पीछे बताए थे सबसे अधिक बॉल वाला कौन सा खेल? बेसबॉल, जिसमें खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? 9। आगे है क्या? बांग्लादेश। आगे क्या है? बांग्लादेश। यहाँ का लोग बहुत मजबूत होता है, इसको ऐसे याद रखेंगे। इसका राष्ट्रीय खेल क्या है? कबड्डी, लोग बहुत खेलता है। आगे हम चल रहे हैं स्पेन की ओर। क्या है? स्पेन। स्पेन में क्या है? पेन। पेन मतलब दर्द। ठीक है, तो दर्द कब होगा? ये लोग सांड का युद्ध खेलता है। क्या? सांड का युद्ध यहाँ आता है, इसको बोलते हैं। और दूसरा नाम क्या है उसको हम बताते हैं।
बुल फाइटिंग, बुल मतलब सांड और फाइटिंग मतलब लड़ाई। तो कहाँ सांड की लड़ाई, सांड का युद्ध होगा तो बहुत दर्द होगा, तो कहाँ हो गया? पेन मतलब दर्द, स्पेन हो गया। आगे हम बात करेंगे स्कॉटलैंड। तो स्कॉटलैंड का क्या था? रग्बी फुटबॉल। सबसे अधिक इसमें खिलाड़ियों की संख्या होती है और अक्षर भी बहुत है, तो क्या हो गया? Rugby football. आगे है भूटान। भूटान का क्या है राष्ट्रीय खेल? तीरंदाजी। भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या हो गया? तीरंदाजी। ठीक है, आगे है चीन। चीन वाला खेल राष्ट्रीय खेल खेलता है टेबल टेनिस। क्या खेलता है? टेबल टेनिस। ठीक है, आगे है तुर्की, अंतिम है। तुर्की के अंतिम में को है, तो ये राष्ट्रीय खेल इसका क्या है? कुश्ती है। ठीक है, उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। एक बार फिर से हम इसकी पुनरावृत्ति करते हैं, एक बार फिर से हम दिखाते हैं क्या क्या हुआ। क्या था? सबसे पहले नेपाल का 23 मई 2017 के पहले राष्ट्रीय खेल दंडी भी होता था। अब वो लोग क्या खेलना शुरू कर दिया? वॉलीबॉल खेलना शुरू कर दिया। ठीक है, इसी ढंग से हम याद करेंगे क्या भारत और पाकिस्तान, इसका राष्ट्रीय खेल क्या आ गया? हॉकी हो गया। अब बात करते हैं, क्रम से याद कर लेंगे, भारत पाकिस्तान जोड़ा लगा, क्या हुआ? हॉकी। आगे था इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, इसका राष्ट्रीय खेल क्या हो गया? क्रिकेट। अब हम बात करेंगे फुटबॉल। फुटबॉल फो से फुटबॉल था, फ्रांस था, इसका दोस्त कौन कौन था? तो ब्राजील था और रूस था। आगे था क्या? जापान। जापान से क्या आ गया? जूडो। उसके बाद चीन वाला लोग क्या खेलता है? तो टेबल टेनिस खेलता है। क्या खेलता है? Table tennis. उसके बाद अमेरिका वाला, अमेरिका वाला क्या खेलता है? बेसबॉल खेलता है। उसके बाद बांग्लादेश था, बांग्लादेश वाला क्या खेलना पसंद करता है? कबड्डी खेल पसंद करता है। उसके बाद दो देश था जिसके अंतिम में या था, मलेशिया, इंडोनेशिया, इसका राष्ट्रीय खेल क्या है? बैडमिंटन। ठीक है, आगे हम बात करेंगे श्रीलंका। श्रीलंका का लोग क्या है राष्ट्रीय खेल? वॉलीबॉल। तो इसका साथी कौन बना? नेपाल बना। ठीक है, आगे स्पेन। पेन मतलब दर्द, दर्द कैसे होगा? जब सांड का युद्ध होगा। ठीक है, तो क्या आ गया स्पेन का? बुल वुल फाइटिंग या सांड का युद्ध। आगे स्कॉटलैंड, हम ऐसे याद रखेंगे स्कॉटलैंड जो था उसमें सबसे अधिक खिलाड़ी वाला राष्ट्रीय खेल था। तो क्या हो गया राष्ट्रीय, सबसे अधिक राष्ट्रीय खेल वाला, सबसे अधिक जिसमें खिलाड़ियों की संख्या हो, क्या हो गया? Rugby football. Bhutan, Bhutan तीरंदाजी, तुर्की के अंतिम में को था, तो ये क्या खेलेगा? कुश्ती। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अब हम चलते हैं इस टाइप के किस तरह के प्रश्न प्रतियोगी परीक्षा, चाहे रेलवे हो, बैंकिंग हो, एसएससी हो, कैसे परीक्षा में पूछे जाते हैं, उनसे आपको मुलाकात कराते हैं कुछ प्रश्नों से। क्वेश्चन है, भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो भूटान का हम बताए थे राष्ट्रीय खेल क्या? तीरंदाजी। ठीक है, आगे सवाल था संयुक्त राज्य अमेरिका, तो अमेरिका वाला क्या खेलना पसंद करता था? बेसबॉल। अमेरिका वाला क्या खेलना पसंद करता था? बेसबॉल। नेक्स्ट सवाल था भारत का राष्ट्रीय खेल, तो भारत का राष्ट्रीय खेल क्या?
हॉकी। नेक्स्ट सवाल है तुर्की। तुर्की का राष्ट्रीय खेल क्या है? क्या बोले थे? तुर्की था। तुर्की के अंतिम में क, क का अंतिम अक्षर क्या? क। तो ये लोग क्या खेलना पसंद करता है? कुश्ती। ठीक है, हम चलते हैं आगे सवाल की ओर। आगे सवाल है मेरा, बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ऑप्शन है मेरे पास स्पेन, कनाडा, स्कॉटलैंड, जापान। हम क्या बोले थे? बुल फाइटिंग, सांड का युद्ध था, वो कहाँ खेला जाएगा? स्पेन में। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है, एक बार फिर से हम पुनरावृत्ति कराते हैं क्या क्या हमने देखा। क्रिकेट, क्रिकेट किसका किसका था दोस्त? भारत, पाकिस्तान। ठीक है, फुटबॉल का बात ये आ रहा था तो फुटबॉल किसका किसका था? फो से फुटबॉल था तो फो से फ्रांस था, रूस था और कौन था? ब्राजील था। ठीक है, आगे बात करेंगे हम बैडमिंटन का। किसका? बैडमिंटन का। तो बैडमिंटन में कौन कौन आया था? तो बैडमिंटन में मेरा अंतिम में या वाला आया था। क्या क्या? मलेशिया और इंडोनेशिया आया था। आगे हम खेल लेते हैं वॉलीबॉल। क्या लेते हैं? वॉलीबॉल। तो वॉलीबॉल वाला कौन कौन खेला था? वॉलीबॉल बोला बोला कि श्रीलंका वाला जाएगा और कौन जाएगा? नेपाल वाला जाएगा। ठीक है, आगे बात हम करते हैं, एक मिनट, क्रिकेट क्या था? क्रिकेट था इंग्लैंड और किसका? ऑस्ट्रेलिया का। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का। और भारत और पाकिस्तान वाला क्या खेलता था? हॉकी खेलता था। भारत और पाकिस्तान वाला क्या खेलता था? हॉकी खेलता था। तो अब तक हमने कितना देश का हमको नाम याद आ गया? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। हमने उन्नीस बताया था, बच गया मेरा कितना? सात। तो सात को हम क्या क्या बताए थे? एक था स्पेन, स्पेन वाला का क्या था? सांड का युद्ध। क्या था? सांड का युद्ध हम याद कराए थे। उसके बाद था स्पेन हो गया। उसके बाद हम याद कराए थे तुर्की। तुर्की का अंतिम में को था, ये कौन खेल खेलेगा? कुश्ती खेलेगा। ठीक है, उसके बाद हम गए थे कहाँ? बांग्लादेश। तो वहाँ क्या खेलने के लिए हमको बांग्लादेश में क्या मिला था? आदि बांग्लादेश में क्या याद करेंगे? बांग्लादेश में हम क्या बताए थे, याद किया जाए एक बार। कबड्डी। बांग्लादेश गए थे तो क्या मिला था हमको? कबड्डी। ठीक है, उसके आगे हम चलेंगे जापान की ओर। कहाँ चलेंगे? जापान की ओर। जो से जापान, जो से जूडो। और कौन सा खेल बच गया मेरा, उसको हम देखते हैं। अमेरिका वाला नहीं हुआ था ना, अमेरिका कौन खेल खेलता था? बेसबॉल। बेसबॉल कौन खेलेगा? अमेरिका का लोग। ठीक है, और कोई बचा उसको हम देखते हैं। भूटान हो गया, चीन हो गया, चीन वाला बच गया।
चीन क्या था, वो लोग क्या खेल खेलता था, टेबल टेनिस। ठीक है, इस क्रम से हम याद किए इसको क्या क्या, भारत, पाकिस्तान, इंग्लैंड का दोस्त ऑस्ट्रेलिया था क्रिकेट, फुटबॉल फ्रांस ब्राज़ील हो गया, बैडमिंटन मलेशिया और इंडोनेशिया, वॉलीबॉल हो गया नेपाल। और इस क्रम से उम्मीद है कि आपको याद हो गया होगा और हर एक कंपटीशन एग्जाम में हो सकता है एक ना एक सवाल रहता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक शेयर करें, जिनसे यह जानकारी और अन्य छात्रों को भी मिल सके। अपने नज़दीकी छात्रों को यह रोचक जानकारी आपके अधिक से अधिक सब्सक्राइब और शेयर सोशल मीडिया पर करने से यह जानकारी उन्हें भी प्राप्त हो सकेगी। उम्मीद है कि आप अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर कर इस महत्वपूर्ण जानकारी से अवगत कराएंगे। तो इसके नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए धन्यवाद।